अस्सलाम welcome everyone. My name is Muzaffar Bashir Khan. Waves and oscillation के चैप्टर में हम लोग चैप्टर टू डिस्कस कर रहे हैं waves. Waves के अंदर कुछ डेफिनेशन हैं रेलेवेंट टू waves, तो वो हम डिस्कस कर रहे हैं आज। पहले हमारे पास है phase and phase constant. Angle theta is equal to omega t, we describe the shape or amplitude of the wave is called phase. जैसे जैसे हम एंगल को चेंज करते हैं तो उस वेव की जो वेव फॉर्म है, जो शेप है, वो चेंज होती जाती है। तो ये एंगल जिसकी चेंज करने से हम एम्पलीट्यूड और शेप ऑफ द वेव को भी चेंज कर सकते हैं या वो चेंज हो जाती है, दैट्स कॉल्ड phase. देखिए, हमने ये एक इक्वेशन लिखी थी sinusoidal waves के अंदर, y of x and t that is equal to y m sine k x minus omega t plus phi. इस इक्वेशन के अंदर जो है ना k x minus omega t, इसको हम phase कहेंगे। और आपको पता है के यहाँ पे कहलाता है वेव नंबर कहलाता है, ओमेगा यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी है, and this phi is called here phase constant. अब इसको हम थोड़ा देख लेते हैं कि ये phase और phase constant से waves के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है, ये waves को कैसे डिस्क्राइब करेंगी। If two waves have phase difference of integral multiple of two pi, two pi या फोर पाई या सिक्स पाई, अगर उनके दरमियान इंटीग्रल डिफरेंस है, then phase difference, then these waves are called in phase. If two waves have phase difference equal to odd integral multiple of pi, then these waves are called out of phase. तो phase की वैल्यू से हम देख सकते हैं अगर दो waves के दरमियान जो phase डिफरेंस है, अगर वो टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल है, टू पाई है, फोर पाई है, सिक्स पाई है, फिर वो waves कहलाती हैं आपस में इन phase. अगर वो दो waves आपस में उनका phase डिफरेंस ऐसे है कि वो पाई का ऑड इंटीग्रल मल्टीपल है, मतलब पाई हो, थ्री पाई हो, फाइव पाई हो, सेवन पाई हो, तो फिर वो दो waves कहलाएंगी आउट ऑफ phase. ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास है कि जो ना phase constant, उस पर क्या जो shape of the wave depend करती है कि नहीं करती। तो हम ये देख रहे हैं कि value of phase constant does not affect the shape of wave.
When phase constant is positive, then the resultant wave is ahead of the wave described by, uh, when phase is equal to 0. अगर phase constant 0 है, अगर फाई की वैल्यू 0 है और अगर हम phase constant ऐसा लेते हैं जिसकी वैल्यू पॉजिटिव है, तो फिर उन दो वेव के दरमियान में ये फ़र्क होगा कि जिस phase का phase constant 0 है वो पीछे होगी और जिस phase का phase constant पॉजिटिव है वो उससे आगे होगी, अहेड होगी, फॉरवर्ड आगे जा रही होगी। When phase constant is negative, then the resultant wave is behind or lagging behind from the wave described with the phi is equal to 0. इसके अपोजिट है कि अगर phase constant की वैल्यू नेगेटिव है तो फिर, अ, अगर वेव जिसके phase constant नेगेटिव है तो फिर वो ऐसी वेव से पीछे होगी जिसका phase constant 0 होगा। नेक्स्ट हमारे पास ये है डेफिनेशन group speed. अगर हमारे पास काफ़ी सारी waves हैं और कोई पीरियोडिक वेव है that consist of combination of series of sinusoidal waves having different frequencies, then and उनकी स्पीड भी डिफरेंट है, उनकी फ्रीक्वेंसी भी डिफरेंट है, फिर जो उनकी नेट स्पीड होगी जिसको आप रिजल्टेंट स्पीड भी कह सकते हैं, that speed is called group speed. When periodic wave consists of combination of series of sinusoidal waves having different frequencies and speed, then the net speed of all waves is called group speed. Next हमारे पास है डिस्पर्सिव और नॉन डिस्पर्सिव मीडियम। ऐसा मीडियम, अ, जिसके अंदर डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज वाली waves जो हैं वो डिफरेंट वेलोसिटी से मूव करें, वो मीडियम कहलाता है डिस्पर्सिव मीडियम। डिस्पर्सिव से यहाँ वो मुराद ये है कि डिस्पर्शन पैदा होगा। वो डिस्पर्शन क्या चीज़ है, अ, जिसकी वजह से waves की शेप में चेंज आएगी। असल में उनकी एनर्जी में चेंज आती है, एनर्जी में जब चेंज होती है तो फिर उनकी शेप में भी चेंज आती है, waves की शेप चेंज हो जाती है इन डिस्पर्सिव मीडियम। तो नॉन डिस्पर्सिव मीडियम में, अ, स्पीड सेम रहती है, ये डिफरेंस है डिस्पर्सिव और नॉन डिस्पर्सिव मीडियम के अंदर। The group speed and phase speed is different for dispersive medium, but it is equal for non-dispersive medium. Next हमारे पास है transverse velocity of particles. देखें।
ये आपके पास है साइनोसाइडल वेव की वेव फॉर्म है, y of x t that is equal to y m sine k x minus omega t plus phi. ये हम पहले एक टॉपिक में पढ़ चुके हैं sinusoidal waves के अंदर। तो देखिए इसमें हमारे पास है, अगर आप इसको, अ, डिफ्रेंशिएट कर लें तो ये आ जाएगी इसकी वेलोसिटी, इसको हम यू से शो कर रहे हैं, u of x and t that is equal to d x by d t that is equal to minus y m. जब साइन का डेरिवेटिव लेंगे तो वो कॉस आ जाएगा, cos k x minus omega t plus phi which is transverse velocity of the particle. इसका अगर आप फिर डेरिवेटिव लेंगे तो वो आ जाएगा एक्सेलरेशन, तो acceleration a is equal to आ जाएगा d u by d t that is equal to minus y m. अब यहाँ पे आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर, कॉस का साइन हो जाएगा तो sine k x minus omega t plus phi. ये अगर आप देखें तो ये बन जाएगा बस माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई, ये शुरू में वाई लिखा हुआ है तो ये वाई की वैल्यू बनती है, साथ ओमेगा स्क्वायर एक्स्ट्रा आ जाएगा, तो minus omega square y which is acceleration of the particle. अब ये शो करे कि acceleration is directly proportional to minus y या माइनस डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि यहाँ पे ओमेगा कांस्टेंट है तो आप यहाँ लिख सकते हैं, अ, कि जो एक्सेलरेशन है that is directly proportional to the displacement with minus sign. और ये अगर ऐसा कभी हो तो फिर ये वाली मोशन जो होती है that's called simple harmonic motion. इसका मतलब ये है कि जो ना पार्टिकल जो है मीडियम के वो सिंपल हार्मोनिक मोशन से मूव कर रहे हैं, एग्जीक्यूट कर रहे हैं, परफॉर्म कर रहे हैं। ये कुछ डेफिनेशन थी waves के बारे में। Thank you ji, thank you very much.